आप भी 25 से 50 हजार में इंपोर्ट एक्सपोर्ट बिजनस शुरू करना चाहते हैं? क्या आप भी ऐसा प्रोड़क्ट चाहते हैं जिसमें कॉम्पेटिशन कम हो और मार्जन्स बहुत अच्छे हो? ऐसे प्रोड़क्ट के बारे में जानना चाहते हैं जिसमें इंडिया की मुनोपली हो. अगर फूल टाइम करना चाहते हैं तो क्या आपको लगता है यह मुश्किल है? और अगर आप कोई already business कर रहे हैं तो क्या आप ये नहीं चाहते कि मैं उसको expand करूँ दोस्तों 23 जुलाई 2024 से 27 जुलाई 2024 तक हमारी import export business की practical training दिल्ली में होने जा रहे है इसका सबसे बड़ा advantage आपको ये मिलेगा कि यहाँ पे हम आपको live training देंगे live training का मतलब ये है कि आपको practically port पे ले जाया जाएगा और आपको एक एक step सिखाया जाएगा समझाया जाएगा इस training का सबसे बड़ा फायदा ये है कि अगर आप कम से कम पैसों में business शुरू करना चाहते हैं तो आप अपना business शुरू कर सकते हैं एक beginner के लिए सबसे बड़ा advantage ये है कि अगर उसको product की knowledge भी नहीं है तो हम आपको product की knowledge भी provide करेंगे plus आपको ये बताएंगे कि कौन सी firm आपको initially शुरू करनी चाहिए import-export business में कौन-कौन से license आपके लगेंगे और वो कहां से बनेंगे क्या formality है documentation की, bank का selection कैसे करना है, payment कैसे safe रह सकती है और government तो export में payment का भी insurance देती है मतलब ये कि अगर आपका buyer आपके साथ fraud भी करता है न तो तब भी आपकी payment एक तरीके से safe है क्योंकि आपने insurance लिया हुआ हुआ plus अब आप कोई भी product export करेंगे तो ये भी तो जानना जरूरी है ना कि यार उसकी packaging कैसे करूगा यहाँ पे हम आपको ये भी guide करेंगे कि किस product की कैसे packaging करनी है फिर आपके mind में आएगा sir मुझे shipment करनी है मुझे container की booking कैसे करानी है कौन-कौन से documents लगेंगे custom clearance कैसे होगा ये भी हम आपको सिखाएंगे प्लस अगर आप import भी कराना चाहते हैं आजकल आप देखी रहे हैं Chinese product import हो रहे हैं अलग-अलग country से product import हो रहे हैं तो ये भी हम आपको बताएंगे कि import के लिए सबसे अच्छे products कौन से हैं export के लिए सबसे अच्छे product कौन से हैं manufacturing unit डालना चाहते हैं तो कम पैसों में कौन-कौन सी manufacturing unit आप डाल सकते हैं तो यहीं कम पैसों में आप अपना business शुरू करेए और सबसे बड़ी बात जो लोग study कर रहे हैं जो लोग job कर रहे हैं या जो लोग already business कर रहे हैं business में growth चाहिए कैसे हो सकती है आप अगर running business कर रहे हैं तो उसको भी grow कर सकते हैं जोब कर रहे हैं जोब के साथ भी यह trade कर सकते हैं work from home भी कर सकते हैं प्लस अगर मैं study कर रहा हूँ तो मैं उसके साथ भी कर सकता हूँ एक्स्ट्रा income कि उसको अच्छी नहीं लगती आप खुछ सोचो लो तो दोस्तों date note कर लीजे और practically सीखे import export business कैसे किया जाता है कैसे step होते हैं एसे लेकर z तक हम आपको सारे steps सिखाएंगे प्लस हमारी तरफ से आपको एक lifetime customer care support system भी हमने बनाया हुआ है कि आपको training के बाद अगर कोई question पूछना हो तो उन numbers पे आप contact कर सकते हैं अगर suppose करिए आप किसी और state में है आप दिल्ली आते हैं आपके लिए रहने का challenge है खाने का challenge है तो घबराईए मत institute की तरफ से आपको रहने और खाने की विवस्था भी अलग से की जाती है लेकिन हाँ इसके charges extra लगते हैं आपको बस क्या करना है जो screen पे number आ रहा है उस पे call करिए whatsapp करिए और registration कराए और 23 जुलाई 2014 से लेकर 27 जुलाई 2014 थक अपना time लेकिया आए और practically सीखिए import export business कैसे किया जाता है तो दोस्तो screen पे जो number आ रहा है उस पे आज और अभी call करिए और registration कराए और अपना import export business शुरू करिए और अपना रहा है और अपना रहा है और स्क्राइए अपनому menu और स्क्राइब is